अपने मन से उन्होंने घोषणा किया था कि छः से सात सीट हम congress को देंगे। चिराग पासवान को भी इस गठबंधन गठबंधन में लाने का प्रयास करेंगे और अन्य दल के लोगों को भी प्रत्याशी बनाएंगे। जीतने लायक हमारी दस सीटें हैं, दस से ग्यारह सीट जीतने लायक है। अब वो दस से ग्यारह सीट के बीच में हम किसी भी कीमत पर, ये हमारा टारगेट है कि सात से कम हम गठबंधन में नहीं लड़ें।
नमस्कार, The India Top देख रहे हैं आप और मेरा नाम शशांक पांडे है। बिहार में 24 सीटों पर MLC का चुनाव होना है। ऐसे में सबको ये अब लग रहा था कि महागठबंधन का जो सीट शेयरिंग का फॉर्मूला है वो हो गया है और एनडीए में पेच फंसेगा, क्योंकि एनडीए में पेच इसलिए भी फंसेगा कि जदयू 12, बीजेपी भी 12 बोल रही है, हम दो बोल रहा है, वीआईपी भी दो बोल रहा है। सीट है 24 लेकिन 28 का फॉर्मूला वहाँ बन रहा था। लेकिन अब ये पेच जो है महागठबंधन में भी फंस रहा है। congress ने साफ तौर पर, congress के MLC हैं समीर कुमार, उन्होंने साफ तौर पर ये कह दिया है कि हम लोगों ने 10 सीट की मांग की है और 10 सीट पर हम लोग तैयार भी हैं, 10 सीटों पर चुनाव लड़ेंगे और कम से कम 7 सीट से कम में हम नहीं मानेंगे, हमको 8 दे दीजिए, 9 दे दीजिए, हम मान जाएंगे, लेकिन 7 से कम सीटों पर हम नहीं मानेंगे। हमारे 10 ऐसे MLC हैं जो जीत सकते हैं और दावा भी कर रहे हैं। और क्या कुछ कह रहे हैं congress MLC, सुनिए।
अभी महागठबंधन की तरफ से कोई भी सीटों पर उम्मीदवार का फैसला नहीं हुआ है। राष्ट्रीय जनता दल के माननीय अध्यक्ष ने विधानसभा उपचुनाव के बाद ही <clears throat> यह ऐलान किया था कि हमारा गठबंधन कायम है और हम अपने मन से उन्होंने घोषणा किया था कि छः से सात सीट हम congress को देंगे, चिराग पासवान को भी इस गठबंधन गठबंधन में लाने का प्रयास करेंगे और अन्य दल के लोगों को भी प्रत्याशी बनाएंगे। राजद की तरफ से जो तय किए जा रहे हैं तो उस तरह के उम्मीदवार तो हम लोगों की तरफ से भी तय हैं कि कहाँ किसको लड़ना चाहिए। तो ये आंतरिक तैयारी होती है, वो भी आंतरिक तैयारी अगर कर रहे हैं तो हमको कोई आपत्ति नहीं है। लेकिन महागठबंधन के प्रत्याशी के रूप में अभी किसी भी आधिकारिक व्यक्ति को संकेत नहीं दिया गया है और हम लोगों को जो उचित जान पड़ा है, हमारे प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर मदन मोहन झा जी ने प्रस्ताव राजद के सामने रखा है और बहुत ही रिजनेबल प्रस्ताव है जिसको राजद को मानने में कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए।
और हमको लगता है कि जब तय तमन्ना हो जाएगा तब हम सीटों के बारे में खुलासा कर सकेंगे।
अंदाजन आपने कितने सीटों का दावा किया है? हालांकि खबर ये आ रही है कि आठ से नौ सीटों पर बातचीत चल रही है।
देखिए, जीतने लायक हमारी दस सीटें हैं, दस से ग्यारह सीट जीतने लायक है। अब वो दस से ग्यारह सीट के बीच में हम किसी भी कीमत पर, ये हमारा टारगेट है कि सात से कम हम गठबंधन में नहीं लड़ें। आठ मिल जाए, नौ मिल जाए, और जीतने लायक मेरे पास ग्यारह सीटों पर प्रत्याशी हैं। अब ये फैसला हमारे प्रदेश नेतृत्व और राजद के नेतृत्व के बीच में होना है। जिस दिन हो जाएगा हम लोग आपको बताने का प्रयास।
उप उपचुनाव जैसी स्थिति तो नहीं बनेगी?
देखिए, उपचुनाव में भी हम लोगों की तरफ से कोई गलती नहीं हुई थी। गठबंधन को तोड़ने के मामले में हम लोगों की तरफ से कोई चूक नहीं हुई थी। हम लोग भी दोनों सीटों पर लड़ने के लिए तैयार नहीं थे। एक सीट पर पहले से तय था कि हमको लड़ना है, एक सीट पर राजद को लड़ना है, लेकिन राजद ने ही गठबंधन धर्म को तोड़ा और दोनों सीट पर एक बारगी अचानक उम्मीदवार तय कर दिया। का प्रत्याशी होता तो आज दोनों सीट हम लोगों की झोली में होती।
अच्छा, लगातार ये चर्चाएं चल रही हैं चिराग पासवान को लेकर, तो क्या चिराग पासवान को जो ऑफर दिया गया था उस पर आगे बातचीत बढ़ी है?
देखिए, चिराग पासवान को tejashwi yadav या लालू जी के तरफ से क्या ऑफर है, ये हम लोगों के जानकारी में, congress पार्टी के जानकारी में नहीं है। जब महागठबंधन के बीच में ये बात चर्चा का विषय होगा तभी हम आधिकारिक रूप से कुछ कह सकेंगे। अभी हम लोगों के नॉलेज में इस तरह की कोई चर्चा नहीं है।
अच्छा, राजद अगर आप लोगों को सात से कम सीटें देती हैं तो उस केसेज में किस प्रकार का फैसला देखने को मिल सकता है?
उस परिस्थिति में जो बिहार की परिस्थिति है, पार्टी की परिस्थिति है, उससे हम लोग अपने हाईकमांड को अवगत कराएंगे और हाईकमांड का ऐसी परिस्थिति में जो भी निर्देश होगा उसका पालन करेंगे।
तो सुना आपने, उन्होंने कहा कि महागठबंधन धर्म का जो पालन है वो आरजेडी भूल जाती है। उपचुनाव में भी आपने देखा था किस तरह से उन्होंने दोनों सीट सीटों पर अपने उम्मीदवार उतार दिए थे। हम नहीं चाहते थे कि दोनों सीटों पर हमारे उम्मीदवार उतरे, हम एक सीट मांग रहे थे, लेकिन राजद ऐसा नहीं की। और इस बार भी अगर ऐसा कुछ होता है तो हम आगे क्या कुछ होता है हमारे शीर्ष नेतृत्व जो है वो तय करेंगे। लेकिन हमने प्लान अपना बना लिया है, हम दस सीटों पर अपने MLC को उतारेंगे। ऐसी ही तमाम खबरों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और देख रहे हैं द इंडिया।